दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा कि भोजन के बाद सौंफ खाने को दी जाती है। असल में सौंफ में कई ऐसे औषधीय गुण पाए जाते हैं जो पाचन को ठीक रखने के साथ पेट की कई तरह की समस्याओं को दूर करने में आपकी मदद करते हैं। इसके अलावा सौंफ के बीज विभिन्न खनिजों का अच्छा स्रोत माने जाते हैं, जो रक्तचाप से लेकर डायबिटीज़ तक की समस्या को नियंत्रित करने में लाभकारी होते हैं। सौंफ रक्त शर्करा के स्तर को भी बढ़ने नहीं देता। ऐसे में डायबिटीज़ रोगी भी इसका सेवन कर सकते हैं। आइए आगे हम जानते हैं कि सौंफ के सेवन से हमारी सेहत को किस प्रकार के फ़ायदे हो सकते हैं। दोस्तों, अगर आप वज़न कम करना चाहते हैं तो सौंफ का पानी वज़न कम करने में मदद करता है। सौंफ के पानी से पेट लंबे समय के लिए भरा रहता है, जिससे भूख कम लगती है और हम कैलोरी का सेवन कम करते हैं। वज़न कम करना कैलोरी से तो जुड़ा है। हम कितनी कैलोरी का सेवन करते हैं और कितनी कैलोरी का इस्तेमाल करते हैं। अगर आप अपना वज़न कम करना चाहते हैं तो आप सौंफ का सेवन ज़रूर कीजिए। इसके अलावा ब्लड को साफ़ करने के लिए सौंफ का सेवन बहुत ही फ़ायदेमंद माना गया है, क्योंकि सौंफ में फाइबर के गुण पाए जाते हैं, जो खून को साफ़ करने में बहुत मदद करते हैं। साथ ही शरीर से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है, जिससे हमारे शरीर में गंदे और हानिकारक पदार्थ प्रवेश नहीं कर पाते। और अगर बच्चों को पानी में सौंफ उबाल कर पिलाई जाए ना तो बच्चों की पतली दस्त आनी बंद हो जाती है। छोटे बच्चों को किसी भी रूप में सौंफ सौंफ का अर्क या फिर सौंफ को उबालकर उसका पानी देने से बच्चा स्वस्थ रहता है और उससे बीमारियाँ कोसों दूर रहती है, उसकी कमज़ोरी भी दूर हो जाती है। साथ ही सौंफ और मिश्री को एक साथ खाने से दिमाग शांत रहता है। सौंफ सिर्फ़ पेट के लिए नहीं, बल्कि दिमाग के लिए भी तो काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। आपको जानकर बड़ी हैरानी होगी कि सौंफ के पोषक तत्वों से ज़्यादा इसकी खुशबू असरदार होती है। इसकी खुशबू हमारा दिमाग शांत कर देती है। हम अच्छा महसूस करते हैं। वहीं ये जीभ में टेस्ट बड्स को संतुष्ट और दिमाग को बिल्कुल नॉर्मल बनाए रखने में भी मदद करती है। और दोस्तों, सौंफ के बीज में एक हार्मोन पाया जाता है, जो बालों के झड़ने को रोकने में आपकी मदद करता है। इनमें एंटीऑक्सीडेंट और पोषक तत्व होते हैं, जो आपके बालों को मज़बूत बना देते हैं। सौंफ के बीजों और नारियल के तेल का मिश्रण आपके बालों के फॉलिकल्स को मज़बूत करने में मदद करता है, जिससे बालों का झड़ना रुक जाता है। चार बड़े चम्मच नारियल के तेल में दो चम्मच सौंफ मिलाएँ और इसे एक हफ़्ते के लिए ऐसे ही छोड़ दें। फिर इस मिश्रण को अपने स्कैल्प पर धीरे धीरे लगाइए और एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दें। फिर बालों को धो लीजिए, आपको इसका फ़ायदा ज़रूर मिलेगा। और अक्सर आपने होटल्स या रेस्टोरेंट्स में देखा होगा कि जब भी आप खाना खाकर उठते हैं तो आपको सौंफ और चीनी का मिश्रण या मिश्री का मिश्रण दिया जाता है, जो कि आपके पेट को, पाचन शक्ति को बढ़ाने में भी बहुत मदद करता है। तो दोस्तों, सौंफ इसी तरह हमारे शरीर को अनेक प्रकार के फ़ायदे पहुँचाने में सफल होती है।